नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी बच्चे? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत जबरदस्त तरीके से चल रही होगी। बच्चों देख रहे हैं लगातार वैकेंसी आ रही है, एलपी की वैकेंसी आई, टेक्नीशियन के लिए भी नोटिस जारी हो गया है कि टेक्नीशियन की भी वैकेंसी आने वाली है। तो टेक्नीशियन की कितनी वैकेंसी आने वाली है तो उसके बारे में हम बात करेंगे। कुल जो टेक्नीशियन की पद आने वाली है लगभग नौ हजार की वैकेंसी, नौ हजार वैकेंसी आने वाली है। और साथ ही बता दें Form जो है इसका मार्च से भरा जाएगा, इसकी योग्यता क्या है, Age लिमिट क्या है, और आप लोगों को बता दें एग्जाम पैटर्न, Sllabus क्या क्या है, और टेक्नीशियन में आपको सिलेक्शन लेने के लिए, आपको रेलवे में टेक्नीशियन पद पे ज्वाइन करने के लिए किन किन चरणों से गुजरना पड़ेगा, क्या क्या पढ़ना पड़ेगा और कैसे तैयारी करनी पड़ेगी, उसके बारे में हम डिटेल में आपको आज जानकारी देने वाले हैं। तो सबसे पहले उस नोटिस पे चर्चा कर लेते हैं जो नोटिस आया है। तो ये देखेंगे, ये रेलवे भर्ती बोर्ड के द्वारा नोटिस है। इस नोटिस में आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे आप सारे बच्चे देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे लिखा है tentative number of vacancy about nine thousand, यानी कि नौ हजार कि आपकी ये वैकेंसी आने वाली है। ठीक है, नौ हज़ार के लगभग ये वैकेंसी रहने वाली है। और यहाँ पे भी लिखा है publication notification in employment news फरवरी दो हज़ार चौबीस। ठीक है, अब यहाँ पे आप एक चीज देखेंगे जो इंपॉर्टेंट चीज लिखा हुआ है, ये लिखा है submission of online application March April दो हज़ार चौबीस, यानी जो ऑनलाइन इसके Form भरे जाने हैं ये मार्च अप्रैल में भरे जाएंगे। हो सकता है नोटिफिकेशन आपका इसी मंथ फरवरी में भी आ जाए। ठीक है, हाँ, लेकिन Form भरने का बता दिया है मार्च अप्रैल, तो एक महीना तो समय रहता ही है रेलवे की वैकेंसी के लिए, आप लोग देखे भी होंगे पहले भी। ठीक है, दूसरा तीसरा पॉइंट देखिएगा, तीसरा कह रहा है the computer based test, यानी जो सीबीटीज हैं are tentatively scheduled to be held between October and December दो हज़ार चौबीस। जो आपका सीबीटी एग्जाम होगा, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, जो आपका टेस्ट होगा सीबीटी वन सीबीटी टू, वो बता रहा है कि अक्टूबर एंड दिसंबर, हो सकता है सीबीटी वन आपका अक्टूबर में हो जाए और सीबीटी टू क्या हो जाए, दिसंबर में हो जाए। ठीक है, तो ये आपका बता रहा है अक्टूबर एंड दिसंबर में होगा। तो ये आपके पास समय है, पर्याप्त समय है। अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे तो बड़े आराम से आप सरकारी नौकरी यानी रेलवे में आप आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। और रेलवे की बहुत ही बेहतरीन नौकरी होती है। ठीक है, बहुत ही उसमें सुविधाएं भी मिलती हैं और आराम की भी नौकरी होती है। ठीक है, चलिए आगे हम आप लोगों से बात कर ले। चौथा पॉइंट आप लोग पढ़िएगा, लिख रहा है shortlist for document verification will be release in February दो हज़ार पच्चीस। जो बच्चे C B T one, C B T two उसके बाद से क्लियर कर लेंगे, उसके बाद उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। किसके लिए क्लियर किया जाएगा? Document verification. तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फरवरी दो हज़ार फरवरी दो हज़ार पच्चीस में हो जाएगा। यानी देखा जाए तो इधर फरवरी उधर फरवरी, यानी एक साल के अंदर अंदर आपकी ये क्या होने वाली है, वैकेंसी कंप्लीट होने वाली है। बहुत ही अच्छे तरीके से रेलवे की वैकेंसी बहुत जल्द कंप्लीट नहीं होती है, लेकिन ये बात की जा रही है तो एक साल में कंप्लीट हो जाएगी। मेहनत करेंगे तो एक साल के अंदर आपके पास नौकरी होगी, बेहतरीन नौकरी होगी। और साथ ही बता दें एक चीज, ये पढ़िएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, please note.
लिख रहा है the centralised employment notice for the next cycle of recruitment of the post of technician is provisionally planned for uh, for issue in April दो हज़ार पच्चीस। यानी जो नेक्स्ट वैकेंसी आएगी उसके बारे में भी चर्चा कर लिया कि दो हज़ार पच्चीस में आएगी और कब आएगी, अप्रैल दो हज़ार पच्चीस में वैकेंसी आएगी। जैसा कि आप सभी को पता है, रेलवे भर्ती बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है कि रेलवे की ये जो आपकी एल पी की वैकेंसी है, टेक्नीशियन की भर्ती है, ये हर साल आने वाली है। तो हर साल आने वाली है तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज है। हर साल आए, थोड़े थोड़े आ रहा है तो इसके लिए परेशान नहीं होना है। थोड़े थोड़े ही करके अगर हर साल आ रहा है तो आप समझेंगे हो सकता है आप किसी कारणवश एक साल में किसी कारणवश छूट गया हो, या हो सकता है कि आपकी तैयारी कम रही हो, हो सकता हो आपका क्वालिफिकेशन कम रहा हो, लेकिन हर साल जब आएगा ना तो आपको मौका मिलेगा और ज्यादा से ज्यादा बच्चों को मौका मिलेगा। तो देखा जाए तो ये एक अच्छी पहल है, आप लोग हर साल आप लोग दे सकते हैं, लेकिन मेहनत करेंगे तो पहले साल ही हो जाएगा अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो। चलिए इसके डिटेल के बारे में बात कर लेते हैं आप लोगों से। यहां पे देखेंगे जो इसका एग्जाम पैटर्न है, जो इसका एग्जाम पैटर्न, एग्जाम का जो प्रोसेस होने वाला है, पहले क्या होगा, पहले होगा C B T one, C B T one यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट फर्स्ट होगा, उसके बाद से होगा सीबीटी टू यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सेकंड होगा, अब इसमें भी बताएंगे डिटेल में। उसके बाद से होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डी वी यानी कि आपके जो सर्टिफिकेट है उसकी जांच। फिर आगे हम आप लोगों से बात करते हैं, यहां पे देखिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए रेलवे में टेक्नीशियन बनने के लिए, तो क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन जो बता रहे हैं वो यहां पे देखेंगे, बोल रहा है कि I T I, I T I है तो आप उसके लिए एलिजिबल है, Form भर सकते हैं। सबसे जरूरी चीज जिन बच्चों के पास I T I नहीं है, अगर आप टेन प्लस टू यानी ट्वेल्थ पास है और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आपका सब्जेक्ट रहा है, ठीक है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। उसके बाद से अगर आपके ने बीटेक किया है तो आप एलिजिबल हैं, डिप्लोमा डिग्री है तो आप, आप क्या है, एलिजिबल हैं। तो ये चीजें हैं, तो इसमें टेन प्लस टू वालों को मौका मिलता है जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से पढ़े होते हैं रेलवे में टेक्नीशियन बनने के लिए, ठीक है। चलिए आगे हम आप लोगों से बात कर लेते हैं। यहां पे Age, Age क्या होनी चाहिए आपकी Age, तो Age रेलवे बहुत देता है, कम Age नहीं रहता है रेलवे में ना, बड़ा अच्छा रहता है कि Age लिमिट जो होता है ना वो कम नहीं रहता है, और ज्यादा उम्र वाले बच्चे भी होते हैं ना वो भी हो जाते हैं सेलेक्ट, और रेलवे की नौकरी भी बेहतरीन है, ये बार बार मैं बोल रहा हूं, इसलिए मेहनत करेंगे आप सारे बच्चे। देखिए you are मतलब अनरिजर्व, यानी जो जनरल बच्चे हैं वो अठारह से अट्ठाईस, इनकी अठारह से अट्ठाईस उम्र है, ठीक है, अठारह से तीस जैसे एल पी में है तो टेक्नीशियन में या अठारह से अट्ठाईस। ये आप लोगों को बता दी, ये जो आपको बता रहे हैं ना, ये पिछली बार जो नोटिफिकेशन आई थी ना दो हज़ार अठारह में ए एल पी और टेक्नीशियन दोनों को मिला के आई थी, उस नोटिफिकेशन के आधार पर बता रहे हैं, ठीक है। हाँ, तो अठारह से अट्ठाईस Age इसकी, ओ बी सी की रिलैक्सेशन होता है तीन साल का, तो अठारह से अट्ठाईस नहीं अठारह से इकतीस हो जाएगा। एस सी एस टी का पांच साल का रिलैक्सेशन होता है तो अठारह से तैंतीस हो जाएगा। ए एल पी में बच्चों वो दिया हुआ है Age में और तीन साल की छूट दे दिया है, कोविड पैंडेमिक के कारण कोरोना आया था ना, जिस वजह से हर व्यक्ति में आप देख रहे होंगे कि छूट मिल रहा है। तो ये तीन साल का और इसमें छूट इंक्लूड हो जाएगा, यानी जनरल में अगर आपका अठारह से इकतीस भी होगा तो आप Form अप्लाई कर सकते हैं। ओ बी सी में अठारह से आपका तीन जोड़ दीजिए चौंतीस हो जाएगा, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर उसके बाद से एस टी अठारह से तैंतीस, तो इसमें तीन और जोड़ दीजिए अठारह से छत्तीस हो जाएगा। तो देखा जाए तो Age ठीक है, बहुत से बच्चे आराम से अप्लाई कर सकते हैं, तैयारी करके नौकरी पा लेंगे, ठीक है। तो ये चीज है, तो Age भरपूर है, Age की टेंशन नहीं लेनी है। आगे देखिएगा, बात करेंगे हम आप लोगों से आगे जो बात है Sllabus, जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है जिससे आपका सिलेक्शन होगा, जो मेरिट बनेगी वो आपके एग्जाम पे ही मेरिट बनेगी, ठीक है। Age में नहीं बनेगी कि आप कम उम्र के हैं ज्यादा उम्र के हैं, नहीं। Sllabus, Sllabus देखिए, Sllabus में आपको बता रहे थे ना C B T one, C B T two, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो सीबीटी वन देखिएगा, ये क्वालिफाइंग होता है, मतलब इसको सिर्फ क्वालिफाई करना है, पास करना है, इस पे एक मेरिट लगती है। और जो मेरिट लगेगी उसमें क्या क्या सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, जो आपका सीबीटी वन होगा उसमें क्या क्या पूछा जाएगा, तो इसमें आएगा रीजनिंग, रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन होंगे, मैथ्स के बीस क्वेश्चन होंगे, उसके बाद से साइंस के बीस क्वेश्चन होंगे और G K and current affair के दस question. Total number of question बात करें तो आप देख रहे हैं टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या है, सेवेंटी फाइव। कितने क्वेश्चन है टोटल? पचहत्तर क्वेश्चन है। और कितने नंबर के पेपर होगा ये? पचहत्तर नंबर का होगा, यानी पचहत्तर क्वेश्चन पचहत्तर नंबर के आपके क्या होने वाली है ये आपकी परीक्षा, ठीक है। पचहत्तर क्वेश्चन पचहत्तर नंबर, टाइम जो आपको मिलेगा साठ मिनट, यानी एक घंटे का समय मिलेगा। निगेटिव मार्किंग भी होता है बच्चों वन बाई थर्ड, तो वन बाई थर्ड काफी अच्छा निगेटिव मार्किंग बोला जाएगा, ज्यादा जैसे एस एस सी वगैरह में वन बाई फोर्थ हो जाता है, ठीक है। तो इसमें वन बाई थर्ड है, यानी तीन क्वेश्चन गलत करेंगे तो एक चला जाएगा। तो इसमें आपकी तैयारी इतनी अच्छे तरीके से कराएगी कि आप कराया जाएगा SSC maker टीम के द्वारा कि आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और आपको पता होना चाहिए दो हज़ार अठारह में ए एल पी और आपकी टेक्नीशियन और और आपकी ग्रुप डी के लिए सबसे बेहतरीन तैयारी कराने वाले चैनल में नाम रहा SSC maker का। लाखों बच्चे SSC maker से पढ़े पढ़े और बहुतों ने सिलेक्शन लिया। जो बच्चे मेहनत किए सेलेक्ट हो गए, क्योंकि बेहतरीन तरीके से हम लोग पढ़ाए थे। इस बार आपकी और जबरदस्त तैयारी कराने वाले हैं, तो टेंशन नहीं लेने वाला है, ठीक है। तो आपका ये जो रहने वाला है, आप सारे बच्चे देख लिए होंगे, बीस बीस चालीस दस पचास और पच्चीस पचहत्तर, यानी पचहत्तर क्वेश्चन पचहत्तर नंबर, समय कितना साठ minute, negative marking one by third. आगे देखिएगा, उसके बाद से बात करते हैं सीबीटी टू। ये आपका जो सीबीटी वन था क्वालिफाइंग है, सीबीटी टू यानी सीबीटी टू में दो पार्ट होंगे आपका, एक है पार्ट ए, दूसरा है आपका पार्ट बी। तो पार्ट ए देखिएगा, जो आपकी फाइनल मेरिट बनेगी, जो फाइनल कट ऑफ जो आपका बनेगा, फाइनल कट ऑफ लगेगा जिस पे आपकी मेरिट बनेगी, जिससे आपका सिलेक्शन होगा, वो है पार्ट ए। यही सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें जो क्वेश्चन आएंगे टोटल सौ क्वेश्चन आएंगे, टाइम मिलेगा आपको नब्बे मिनट यानी डेढ़ घंटा, नेगेटिव मार्किंग होगी वन बाई थर्ड। अब देखिएगा ये सौ क्वेश्चन किसके आएंगे, ये सौ क्वेश्चन जो है ना आपके, ये आपके मैथ्स के पच्चीस क्वेश्चन, रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन, उसके बाद से बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग के चालीस क्वेश्चन और उसके बाद से जनरल नॉलेज और करंट अफेयर के दस क्वेश्चन। ये पिछली बार जो आपकी एलपी टेक्नीशियन की एग्जाम हुई थी उसका ये Sllabus है। अभी हो सकता है ये नया नोटिफिकेशन है तो कुछ चेंज हो जाए, लेकिन बहुत ज्यादा चेंज की उम्मीद मत करिएगा। ये नहीं कि उसके लिए हम पढ़ाई नहीं करेंगे, चेंज हो गया तो क्या होगा, पढ़ाई बर्बाद हो जाएगी। नहीं, मैथ्स, रीजनिंग, जी एस और आप पढ़ रहे हैं ना ये सब साइंस, तो ये बर्बाद नहीं होगा, ठीक है। तो ये मत सोचिएगा कि नोटिफिकेशन आ जाए तब तैयारी करेंगे, फिर उसके बाद से एडमिट कार्ड आ जाए तब तैयारी करेंगे। ऐसे बच्चे जो सोचते हैं ना वो सिलेक्शन नहीं लेते हैं। जिन बच्चों को नौकरी चाहिए होता है ना, उनको पता चल गया कि नो वैकेंसी आने वाली है तो उसके लिए लग गए। तो आपको लग जाना है, मेहनत करना है और सिलेक्शन को अपने सुनिश्चित करना है। तो ये देखा जाए तो टोटल सौ क्वेश्चन होने वाले हैं और ये आपका कितने सौ नंबर का होगा, नब्बे मिनट समय रहने वाला, one by third negative marking. अब आता है पार्ट बी। पार्ट बी में आपके क्वेश्चन होंगे पचहत्तर, टाइम होगा साठ मिनट। ये पार्ट बी जो है ना क्वालिफाइंग है, इसमें आपका क्या होता है, ट्रेड टेस्ट होता है, जिस अगर आप किसी आप ट्रेड से हैं तो आपका ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है, ये चीजें होती है। तो ये क्वालिफाइंग होता है, इसकी ज्यादा टेंशन नहीं है। सबसे जो जरूरी चीज है ना वो ये है पार्ट ए, जिसमें आपकी मेरिट बनेगी, जिससे आपका सिलेक्शन होगा। और इसकी आपकी जबरदस्त तैयारी कराने के लिए, आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाने के लिए हम लोग क्लासेस भी स्टार्ट करने जा रहे हैं इसी आपकी छह फरवरी से, ठीक है। चलिए आप लोगों को बता दें, जो बच्चे आ, वो क्या करना तैयारी करना चाहते हैं और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करना चाहते हैं, तो आपको अभी से क्या करना है, लग जाना है मेहनत में और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करना है। पढ़ाई में आप लोग लग जाइए, मन लगा कि पढ़ाई करिए। चलिए आप लोगों को बता दें बच्चों, जितने भी बच्चे जो तैयारी करना चाह रहे हैं, अच्छे से अभी से लग के पढ़ना चाह रहे हैं, उन बच्चों के लिए R R B, A L P and technician लिख लीजिएगा, एंड यहां पे टेक्नीशियन छूटा हुआ है, टेक्नीशियन दो हज़ार चौबीस एग्जाम, दोनों एग्जाम के लिए, एलपी के लिए और टेक्नीशियन दोनों के लिए हम लोगों की अलग अलग बैच नहीं चलेगी, एक ही बैच चलेगी जिसमें आप दोनों एग्जाम को कवर करेंगे और दोनों एग्जाम में आपकी सिलेक्शन होगी सुनिश्चित। देखिएगा, तो इसके लिए हम लोग ला रहे हैं पायलट बैच। ये पायलट बैच पिछले एक साल पहले से ही अनाउंस है, आप सभी को पता ही होगा। पिछले साल भी आप लोगों ठंडी का ही मौसम था, उसमें चल रहा था कि रेलवे की वैकेंसी आने वाली, रेलवे की वैकेंसी आने वाली थी, तो उस टाइम ही हमने अनाउंस कर दिए थे कि आप लोगों के लिए हम लोग पायलट बैच लाएंगे और आपके सिलेक्शन को सुनिश्चित करेंगे। ये पायलट बैच सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों एग्जाम के लिए कराई जाएंगी और बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसमें आपके पूरे Sllabus को कवर कराया जाएगा, एकदम बेसिक से पढ़ाया जाएगा, जीरो लेवल से क्लासेस चलेंगी और चैप्टर वाइज चैप्टर चलेगी और आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाने के लिए क्लासेस चलेगी। पायलट बैच की फी की बात करें तो बच्चों फी आप लोगों को पता ही होना चाहिए, SSC maker पे क्लासेस जो भी हम लोग चलाते हैं, ऐप पे हो गई आपकी जो भी बैचें चलती है कम फी में चलाई जाती हैं और बेहतर कंटेंट के साथ और हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की गारंटी के साथ। तो फी इसकी रहने वाली है मात्र तीन सौ पचास रुपए, लेकिन ये सीमित समय के लिए है, ठीक है। तो आप सारे बच्चे जुड़िए, इसमें आपकी लाइव क्लासेस होंगी, कुछ क्लासेस रिकॉर्डेड भी हम लोग देंगे और बेहतरीन तरीके से पढ़ाएंगे।
गारंटी के साथ आपकी सिलेक्शन होगी। बस आप लोग पढ़ लेंगे जितना पढ़ाएंगे तो आपकी सिलेक्शन सुनिश्चित हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लासेस चलने वाली है। क्लास नोट्स भी आपको दिया जाएगा, जो भी आपको क्लास में पढ़ाया जाएगा, एक्सपर्ट फैकल्टी होगी, जो भी है सब्जेक्ट के अपने अपने एक्सपर्ट, वो आपको इसमें पढ़ा रहे होंगे। साथ ही डाउट सेशन होगा, अगर आपको कोई किसी क्वेश्चन में डाउट रह जा रहा है या कोई कुछ चीज पूछना है तो उसके लिए भी एक हम लोग सेशन रखेंगे, ठीक है। तो ये चीजें होने वाली है। बैच से जुड़ने में आपको कोई समस्या आ रही है तो आप seven zero eight zero one zero eight triple five इस नंबर पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं। ये S S C maker customer care का नंबर है। तो आप सारे बच्चे R R B, A L P technician and A L P and technician exam की तैयारी के लिए, बेहतर तैयारी के लिए पायलट बैच से जुड़िए और अपने सपने को साकार करिए, ठीक है। हाँ, कोई अन्य आपको जानकारी चाहिए, कुछ डिटेल चाहिए तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उसका भी हम जवाब दे देंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। तो इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा बच्चों के पास शेयर जरूर करिएगा और लाइक भी जरूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए ताकि समय समय पर आपको नोटिफिकेशन जो भी है, जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज है वो आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।